मैं अपनी गार्डेन को के जंगलों को थोड़ा साफ कर रही थी तो मैंने देखा कि यहां पे जो है यह जो गुलाब के फूल के वाज़े से आपको मैं दिखाती हूँ पूरा मेरा जो अद्रक का प्लांट है वो ज्यादा ग्रो नहीं हो पा रहा है तो इसको हम किस तरह से उखार के दुसरे जगा इसको मैं अभी सिफ्ट करूंगी अगर आपके साथ यह प्रॉब्लम है तो आप यह डड़े ना कि यह पेर कहीं मेरा सूख ने जाए आप इसको असान तर यहां भी अद्रक लगाया हुआ है तो इसमें यहां पे जगा है तो यह उपर मुखा फैल रहा है यहां पे गुलाब के प्लांट के वेज़े से यह ज्यादा फैल नहीं पा रहा है तो इसको मैं दूसरे जगा सिफ्ट करूंगी यहां पे मैंने जगा बनाया है यहां पे द दिना का प्लाण्ट भी देख सकते हैं लतर राइ सब में आ चुका है तो मैं इसको दूसरी जगा वी छूरा जैसा है इस तरह का ये देख सकते हैं है यत?". अग्वास खुर्पी तो आप खुर्पी से भी इसको खार सकते हैं तो हमें इसको जो है इस तरह से नीचे तक दम यहां देख सकते हैं जिससे जड़ जो इसका तूटेगा नहीं इदर मैं नीचे तक इसको धसा रही हूं थाकि इसके एक भी जड़ तूटे ना और यह जाएगा देखिए यहां यहां देखिए एक भी रूट स्वे मेरा इसमें टूटा नहीं है और बहुत असान से यह निकल गिया है अब देख रहे होंगे मैं अपर पुराच्छे से दिखाती हूँ तो अब हम इसे दूसरे जगा शिफ्ट करेंगे फैन दूसरे जगा जहां पर जगा मैंने बनाया रखा है यहां पर मैं इसको लगाऊंगी इसमें हमें बरा स्वोब करना है जिसमें इसके जर रूट तूटे नहँआ और अच्छे स दालना है ताकि मेरा प्लान्ट सुखे भी नहीं और दूसरे जगह से इसको डाल देंगे इसमें इस तरह से देख रहे होंगे आप पूरा इसके में अपको फिर से दिकाती हूँ मिति भी अपर डीला होगे और यह रूट अभी बहुत अच्छे हैं कहीं पर से कुछ भी इसका खराब नहीं हुआ अब हम इसे भीर यहांचे ज्युक्त को मुण।ये मेरा मिटी डालेंहें जांगते व हुए कि मुधी ज़ए कड़ी टालेंहे तो मैंने इसको इसी में यहाँ पर लगा दिया ताकि यह अच्छे से नीचे इसके अद्रग फैले और यह इसका प्लांट भी अच्छे से लग जाए तो बस इस तरह से ही फ्रेंड हमें एक बेर को दूसरे जगा शिफ्ट करना है तो आप भी इस तरह से अपने प्लांट को ए और अच्छे लगेगा और मैं अच्छे अच्छी वीडियो आपको बना के आपके लिए डालूंगी तो थैंक्यू फ्रेंड्स